सेंसिटिव है। मेरे साथ RAW के पूर्व अधिकारी RSN Singh साहब मेरे साथ इस वक्त लाइव हैं। मेरे साथ RAW के पूर्व अधिकारी RSN Singh साहब है, अश्वनी उपाध्याय मेरे साथ बीजेपी से हैं, शिवम त्यागी मेरे साथ हैं, रवि श्रीवास्तव मेरे साथ हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, और पंजाब कांग्रेस के जो मेरे साथ पंजाब शिरोमणि अकाली दल से मैं शिंदर सिंह गिरेवाल जी मेरे साथ हैं और बाली साहब पंजाब कांग्रेस से है। आप सबका बहुत बहुत स्वागत। लेकिन सबसे पहले मैं RSN Singh आप आपसे सवाल शुरू करना चाहूंगा। ये बहुत डेंजरस, क्या ये कश्मीर में नाकाम पाकिस्तानी आईएसआई आतंकवादी अब पंजाब में घुसकर रिवाइव करने की कुछ कोशिश है? खालिस्तानी आईएसआई गठजोड़ और हिंदूवादी नेताओं की टारगेट किलिंग, हिंदूवादी नेताओं को कहा जा रहा है आप घरों में रहें, घरों से ना निकले, बुलेट प्रूफ जैकेट दी जा रही है।
मेरी आवाज आ रही है?
RSN Singh
जी देखिए, ये शुरुआत तो इन सब चीज़ों की अंग्रेज़ों से ही शुरू हो गई थी। करीब अठारह सौ एटीन एटी नाइन के बाद से शुरुआत हो गई थी और वो 1911 आते आते ये सेपरेटिज्म का फीलिंग डालने में कामयाब हो गए थे और उसकी पूरी बुनियाद हिंदुस्तान के फ़ौज से शुरू हुई थी। और एक मौकलिफ का जो सेंसस कमिश्नर था उसका पढ़ लीजिएगा कि उसने कहा कि मैंने कैसे हम लोगों ने ये अलगाववाद का फीलिंग दिया। और फिर ये जारी रहा। इकहत्तर की लड़ाई के बाद फिर आईएसआई और अमेरिका ने मिल के एक मुहिम छेड़ी। ये तमाम जगजीत सिंह, उनको बदला लेना था पाकिस्तान का, बांग्लादेश को अलग देश बनाने का। और इसमें हमारे बहुत लोग जो खास करके नालायक जो कुछ अमेरिका और कनाडा और ये सब देशों में रहते हैं वो उनके चपेट में आ गए। और उसके बाद आपको मालूम है कैसे कैसे ये बढ़ता गया। लेकिन अभी अभी के हालात में आपको कह दूं कि अगर आप ये कहना चाहते हैं मुझे, या कोई कहना चाहता है कि ये चंद भटके हुए लोग हैं, माफ़ कीजिएगा, मैंने अपनी आधी फौज की नौकरी मैंने पंजाब के सरहदों पे की है, इसलिए मैं वहाँ का चप्पा चप्पा और वहाँ की जो पूरी जो सोशोलॉजिकल जो डायनेमिक्स है मैं उसको बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ। मैंने वो भी दौर देखा जबकि फेंसिंग, बॉर्डर फेंसिंग नहीं था, और मैंने वो भी दौर देखा जब बॉर्डर फेंसिंग आ गया। लेकिन बॉर्डर फेंसिंग आने के बाद बहुत हालात सुधरे, इसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन आज वहाँ पे ड्रोन्स का अगर मैं आपको आंकड़ा दूं तो 2020 में सैंतालीस ड्रोन स्पॉटिंग केवल मैं कह रहा हूं, 2021 में चौंसठ, और ये नई सरकार, ये जो नई सरकार आने के बाद चौंसठ से सीधे बढ़ के एक सौ छियासी।
ये किससे ये छुपा हुआ है कि खालिस्तानी इसका क्या रोल था? क्या पिछले इलेक्शन में इनको 1400 करोड़ रुपया नहीं आया था आईएसआई के द्वारा और खालिस्तानियों के द्वारा? हमने यहाँ फार्मर एजिटेशन में देखा वो जिहादी रूप, जब एक आदमी को टुकड़े टुकड़े काट दिया गया था, एक सिख ने दूसरे सिख को उसको, उसको काटा, और ये सब लोगों ने किसी ने इसकी भर्त्सना भर्त्सना नहीं की। और आज क्या हो रहा है, ये खतरा केवल पंजाब का नहीं है सर, ये खतरा अगर आपके AK47 और चाइनीज ग्रेनेड हैदराबाद में भी रिकवर हुए हैं, जो कि यहां से चल गए हैं पंजाब से, नांदेड़ में एक कंसाइनमेंट जा रहा था, तो ये पूरी जो आप देख रहे हैं पूरी इंडस्ट्री वहां पे वहां पे चल रही है।